नमस्कार, मैं गौरी और आप देख रहे हैं CNEWS Bharat. Delhi में बढ़ती पानी की किल्लत को लेकर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय में प्रेस वार्ता कर पत्रकारों को संबोधित किया गया। यहां बांसुरी स्वराज ने कहा कि आम आदमी पार्टी की मंत्री आतिशी ने पानी के संकट को सिर्फ बढ़ावा देने का काम किया है, कमी को पूरा करने की जगह सिर्फ प्रेस वार्ता की। आम आदमी पार्टी की नीयत ही नहीं है काम करने की। कल सुप्रीम कोर्ट ने टैंकर माफिया को लेकर आम आदमी पार्टी को फटकार लगाई है, लेकिन आतिशी जी ने टैंकर माफिया को लेकर जो बयान दिया है वो उनको प्रोत्साहित करने के लिए है। सुनिए।
दिल्ली में लगातार पानी की किल्लत बढ़ती जा रही है और सुप्रीम कोर्ट की भी फटकार लगी है, क्या कहेंगे आप?
कहते हैं यदि नियत हो तो नियति भी बदल सकते हैं, लेकिन बहुत विनम्रता से कहूँगी कि दिल्ली सरकार, केजरीवाल सरकार की नियत ही नहीं है दिल्ली को पानी देने की, और इसीलिए प्यासा मरना लगता है जैसे दिल्ली वासियों की नियति बन गई है। आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने ही एक याचिका दायर करी है जहां पर इन्होंने पानी मांगा था हरियाणा और हिमाचल से। इन्होंने झूठ बोला कि हिमाचल के पास सरप्लस पानी है। सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई क्योंकि हिमाचल ने कहा उनके पास सरप्लस पानी नहीं है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी पूछा कि आप इलीगल टैंकर माफिया के जो ऑपरेट कर रहा है दिल्ली में, उसके खिलाफ आप क्या कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी पूछा कि आप पानी की वेस्टेज को नियंत्रित करने के लिए क्या कर रहे हैं। ये कुछ नहीं कर रहे हैं। अरे इनको अगर एयर कंडीशन्ड कमरों में प्रेस वार्ता करने से फुर्सत मिले तब ये ज़मीन पर उतर कर कुछ काम करेंगे ना। और ये पहली बार नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने भी ये देखा, 2018 में भी ये क्राइसिस आया था, 2019 में भी ये क्राइसिस आया था और 2024 में भी। एक दशक से आम आदमी पार्टी की सरकार यहाँ पर है, लेकिन इन्होंने दिल्ली जल बोर्ड के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कुछ नहीं करा है। वो दिल्ली जल बोर्ड जो माननीय शीला दीक्षित के राज में 600 करोड़ रुपए के प्रॉफिट में था, मात्र एक दशक में केजरीवाल सरकार के नीचे 73,000 करोड़ रुपए के घाटे में है।
वासवी जी, अभी तो दिल्ली पानी के लिए तरस रही है और एक महीने बाद मानसून आ जाएगा, फिर दिल्ली पानी से तरसेगी, क्या कहेंगे आप?
ये यही दिखाता है कि एक निकम्मी सरकार है जो केवल बहाने बनाती है, क्योंकि दिल्ली सरकार केवल प्रचार प्रसार और भ्रष्टाचार में लिप्त है। अब फ्लडिंग इसलिए होगी क्योंकि ये ड्रेन्स क्लीन नहीं करेंगे, यमुना जी की ड्रेजिंग नहीं करेंगे, और इसीलिए तब मानसून में दिल्ली जो है हमेशा पानी, अभी गर्मी में पानी के लिए तरस रही है, मानसून में पानी से तरसेगी।
मैम, राजेंद्र नगर विधानसभा है, वहाँ दलित बस्ती है दशहरा गाँव, वहाँ की महिलाएं कह रही हैं काफी महीनों से पानी तो आ नहीं रहा, साथ में विधायक के यहाँ जब जाते हैं तो पुलिस से बल प्रयोग करवाते हैं।
बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि एक जनप्रतिनिधि एक माफिया की तरह ऐसे ऑपरेट कर रहे हैं।
कुछ समय पहले पंजाबी बस्ती का भी हमारे यहाँ पर एक संज्ञान में एक मैटर आया था। बहुत मेहनत कर कर दिल्ली जल बोर्ड पर दबाव डालकर वहाँ पर कुछ टैंकर भिजवाए हैं, लेकिन वहाँ पर भी मैं आपको बता दूं, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता गुंडागर्दी पर उतर आते हैं और अवरोध डालते हैं कि हम जनता तक पानी ना पहुंचा पाए।
मैम, गुंडागर्दी की आपने बात करी और अभी ही आतिशी जी ने बोला है अपनी पीसी में कि अगर क्या देख रहे हैं इसमें, कितना बड़ा ये जो स्टेटमेंट है, इस स्टेटमेंट को कैसे देख रहे हैं?
माननीय मंत्री जी को ऐसी भाषा शोभा नहीं देती। उनको कहना चाहूँगी, दिल्ली की जनता ने उनकी सरकार को चुना है, धमकियां ना दे, ग्राउंड पर आकर काम करे। अगर उनको ऐसा भय लग रहा है तो इसके भी उनको प्रावधान करने चाहिए। ये जो संकट आया है पानी का, ये एक बनावटी संकट है, ये प्राकृतिक संकट नहीं है। ये संकट इसलिए आया है क्योंकि आम आदमी पार्टी की सरकार टैंकर माफिया को प्रोत्साहित करती है और दिल्ली जल बोर्ड के इंफ्रास्ट्रक्चर जो इतना चरमरा रहा है उस पर ध्यान नहीं देती। जीके में हाल ही में दिल्ली जल बोर्ड के मात्र 1 से 1.5 किलोमीटर की दूरी पर एक पाइपलाइन फटी थी। 8 जून को मैंने कंप्लेंट करी थी, 9 जून को दिल्ली जल बोर्ड के अधिकारियों ने उसको फिक्स करा, लेकिन 5 से 6 दिन तक पानी वहां पर रिसता रहा। जब आम आदमी पार्टी के जनप्रतिनिधियों के समक्ष इस बात को उनके संज्ञान में लाया गया तो उन्होंने केवल आंखें मूंद ली।
बांसुरी जी, एक।
दिल्ली से सी न्यूज़ संवाददाता दीपक सिंह की रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए CNEWS Bharat.